नमस्कार, आप देख रहे हैं Star City News. मैं इस वक्त मौजूद हूं लक्ष्मी नगर विधानसभा में। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं आम आदमी पार्टी से Jay Kishan Thakur जी। आइए मिलते हैं, इनके विचार पे बात करते हैं। सर, पहले आप अपना एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दीजिए पहले।
मेरा नाम Jay Kishan Thakur है। मैं पिछले तीस साल से राजनीति में हूँ और अभी मैं आम आदमी पार्टी में दिल्ली सरकार का जो पिछड़ा वर्ग आयोग है उसका मैं डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर हूँ इस दिल्ली का।
जी सर। ओके।
और मैं उसके अलावा भी समाज सेवा में एक चार कदम वेलफेयर फाउंडेशन के नाम से ऑल इंडिया की एक संस्था है, उसको चलाते हैं हम। जगह जगह हमने महिलाओं को रोज़गार और बच्चों को एजुकेशन देने का कार्य किया हुआ है।
और किस किस उद्देश्य पे काम करती सर?
हमारा मेन फोकस होता है महिलाओं को रोज़गार उपलब्ध कराना।
हम्म,
हमने सिलाई केंद्र के द्वारा अभी महिलाओं को मास्क बनाने का काम दिया था कोविड के समय में, और आजकल हम महिलाओं को कुर्ता वगैरह बनाने का काम दे रहे हैं। हमारा सेंटर है बुराड़ी में, वहीं मशीनें लगी है, महिला आती है, काम करती है, रोज़ दो सौ तीन सौ रुपये उसको रोज़गार मिलता है।
जी।
उसके अलावा हम बच्चों को एजुकेशन पे काम करते हैं। एजुकेशन भी डिग्री डिप्लोमा दिलवाना।
जी।
हमने नर्सिंग, एलएलबी और इस तरह के डिग्री डिप्लोमा कोर्स बच्चियों को, बहुत गरीब बच्ची हैं जिनको हम संस्था के द्वारा कुछ और डोनेशन के द्वारा उनकी मदद करके उनको डिग्री डिप्लोमा दिलवा रहे हैं।
सर, दिल्ली सरकार जगह जगह हब बना रही है, कुछ जगह पे बनेगा और अब जैसे मजनू का टीला में एक हब बना रहे की बात कर रही है सरकार, जिससे 20 लाख लोगों को रोजगार मिलेगा। इससे क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, केजरीवाल जी का एक ड्रीम प्रोजेक्ट है। उन्होंने बहुत सारे जगह को चूज़ किया है जहां वो इस तरह के फूड हब के रूप में वो बनाने जा रहे हैं।
जी।
सरकार जगह पूरा तैयार कराएगी वहाँ पे और वहाँ बना के लोगों को जगह प्रोवाइड करेगी। लोग अलग-अलग लोग आएंगे, एक एक उस पर दो दो चार चार लोग आएंगे और वो लोग वहाँ अपना व्यापार करेंगे और सरकार उसमें पूरा मदद करेगी कि लोगों को कन्विंस करेगी वहाँ जाएं, वहाँ अलग-अलग तरह के जो फूड हैं और सामान है उसको ख़रीदारी करें, तो लोगों को रोज़गार जनरेट होगा।
जी सर। हम्म। जी। ओके।
ये एक ड्रीम प्रोजेक्ट है केजरीवाल जी का।
ओके। जय किशन जी, आपकी लक्ष्मी नगर विधानसभा से पूर्व विधायक नितिन त्यागी जी रहे, उनके समय में कार्यकाल में क्या क्या बदलाव हुआ था, कुछ जानकारी लेना चाहेंगे?
देखिए, नितिन त्यागी पाँच साल यहाँ विधायक रहे हैं और नितिन त्यागी जब अपने विधायक रहा यहाँ पे, यंग है वो, तो उसने बहुत सारे काम यहाँ किए। यहाँ पे जैसे जो भी रोड, नाली, खरंजे और दूसरे काम है, स्कूल्स के हैं, दूसरे हैं, उसमें उनका पूरा योगदान रहा और कोशिश की उन्होंने कि ज़्यादा से ज़्यादा काम इस क्षेत्र में अपने करवा पाएँ। अरविंद केजरीवाल जी और मनीष सिसोदिया जी से मिल के उन्होंने बहुत सारे प्रोजेक्ट यहाँ लाए और काम करे। लेकिन देखिए, समय क्या होता है कि जब आप जब पूरा दिल्ली जीत रही थी तो वो वो यहाँ हार गए, तो कहीं ना कहीं तो आत्मसमर्पण करना पड़ेगा कि कुछ तो कमी रही है कहीं ना कहीं।
जी। क्या वजह रही सर?
तो वजह रही कि कुछ हो सकता है लोगों से डायरेक्ट कनेक्ट ना रहे हों लास्ट के ईयर में, और लोगों की जो समस्याएं हैं उस पर ज़्यादा ध्यान ना दे पाए हों, तो उस तरह की कुछ चीज़ें रही हैं जिससे उनको हार का मुँह देखना पड़ा।
सर आज के क्या हालात हैं, आज के वर्तमान विधायक अभय वर्मा जी हैं।
देखिए, अभय वर्मा विधायक होने के नाते अभय वर्मा के जो फंड है उस पर काम करते हैं वो, और अपना काम कर रहे हैं। लेकिन अब मैं, मैं कैसे कह सकता हूँ कि अभय वर्मा की बहुत अच्छा काम कर रहे हैं या क्या है, लेकिन मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ कोई भी विधायक है वो अपने घर से तो खर्च करता नहीं है, उसको सरकार के द्वारा जो उसका एक निधि होती है उस पर काम करता है, तो उस पर वो काम कर रहे हैं, उसमें कोई दो राय नहीं, उनको करना भी चाहिए।
बिल्कुल।
लोगों ने जिता के भेजा है तो इसलिए भेजा है कि वो लोगों की जो समस्याएं हैं, जो लोगों के काम है उसको करें, उसको वो कर रहे हैं अपना, और उन्हें करना भी चाहिए।
जी। सर एमसीडी इस समय भंग है, तो इस समय अफसर लोग जो बैठे हैं एमसीडी में, क्या से यहाँ के हालात हैं, क्या सिचुएशन बनी है आपके शकरपुर मंडल में?
देखिए, एमसीडी जब से एक हुई है और निगम पार्षद जब से यहाँ हट गए हैं क्योंकि चुनाव होने थे, नहीं हो पाए, तब से बिल्कुल जैसे कहते हैं ना, मैं, मैं बिल्कुल खुला सांड की तरह से एमसीडी हो गई है।
बिल्कुल।
कोई अधिकारी काम नहीं कर रहा, सारी नलियाँ भरी हुई हैं, सारे सड़कों पे पानी बह रहा है, गंद बह रहा है, कोई सफाई कर्मचारी नहीं आ रहा है।
हम्म।
मेरे अपने यहाँ पे मैं लगातार बात करता हूँ, लेकिन यहाँ भी कोई आके जैसे रेगुलर पहले निगम पार्षद होता था कम से कम, चाहे किसी भी पार्टी का हो, उसको कह सकते थे, वो भेज के अपना ये कार्य कराता था।
बिल्कुल।
लेकिन अब इस समय कोई काम एमसीडी का नहीं हो रहा है। तो मैं तो ये कहूँगा कि जल्द से जल्द दिल्ली में एमसीडी के चुनाव कराए जाएँ, क्योंकि एक डर होता है एमसीडी अधिकारी को डर होता है कि हमारे ऊपर एक कॉरपोरेटर बैठा है जो कि हमें हम हमसे पूछेगा भाई यहाँ पे सफाई क्यों नहीं हुई, यहाँ ये काम क्यों नहीं हुआ है।
बिल्कुल।
तो जल्द से जल्द एमसीडी के चुनाव राज्यपाल जी को कराना चाहिए दिल्ली में। कौन सत्ता में आएगा कौन नहीं आएगा बाद की बात है, आपको अपना काम करना चाहिए जिससे कि लोगों की जो, क्योंकि नाली खरंजे जो सफाई का काम है वो एमसीडी करती है, तो एमसीडी को जल्द से जल्द डिप्यूट करें जिससे कि क्षेत्र की सफाई व्यवस्था हो सके। जैसे कि अभी बताया है, डेंगू और मलेरिया के सबसे ज़्यादा इस साल जो केस बढ़े हैं उसका कारण यही है कि सफाई व्यवस्था नहीं है। सिर्फ वो मलेरिया विभाग वाला आता है, कूलर चेक करता है और ज़बरदस्ती लोगों के चालान काट के चला जाता है, उसके अलावा कोई काम उसका नहीं है।
जी।
तो जल्द से जल्द दिल्ली में एमसीडी के चुनाव होने चाहिए।
सर मुख्यमंत्री केजरीवाल जी सिंगापुर जा रहे थे, जिनको उनको अनुमति नहीं मिली गई सर, क्या वजह मानते हैं?
देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है, पूरा वर्ल्ड दिल्ली के जो काम हुए हैं, चाहे वो शिक्षा पे काम हुआ हो, चाहे वो मोहल्ला क्लिनिक पे काम हुआ हो, या हमने जो दिल्ली में बिजली पानी फ्री देने के बाद भी दिल्ली का बजट जो है वो प्रॉफिट में गया है। तो ये सब लोग जानना चाहते हैं कि आखिर ऐसा क्या करिश्मा केजरीवाल जी ने और मनीष सिसोदिया ने किया है कि यहाँ इतने सुंदर स्कूल बना दिए। आज रिजल्ट देखो आप, सरकारी स्कूल के ऐसे शानदार रिजल्ट गए हैं। और जो अभी हमने शुरू किया है मनीष सिसोदिया ने कि जो पढ़ाई के साथ साथ उनको बच्चों को रोज़गार किस तरह से और लोगों को भी दिए करें, वो उसकी जो शुरुआत की है। तो सिंगापुर की जो सरकार थी उन्होंने आमंत्रण दिया कि भाई आप दिल्ली मॉडल को यहाँ आके बताइए, हम भी देखेंगे भाई किस तरह। कुछ हमें उन्हें सिखाना था, कुछ उनसे हमें सीखना था, तो उसके लिए वो जाना चाहते थे। लेकिन क्योंकि आज भारतीय जनता पार्टी इतने नीचे स्तर पे उतर गई है कि वो ज़बरदस्ती जहाँ भी अदर सरकारें हैं वहाँ सब जगह वो इस तरह से तंग कर रही है लोगों को, और वो चाहती है कि वहाँ सब जगह। अभी देखिए महाराष्ट्र में क्या हुआ है, महाराष्ट्र में एक अच्छी भली पार्टी को तोड़ दिया है, तो वो बीजेपी ने तोड़ा, जगह जगह इस पार्टी को तोड़ने का काम ये सरकार कर रही है। अभी लोकसभा में देखिए, लोकसभा में जो सभापति है उसका काम है कि लोगों को ठीक से रख के वहाँ पे लोगों की बात को सुने और लोकसभा राज्यसभा चले, लेकिन वो चला ही नहीं पा रहे हैं। उन्नीस लोगों से पहली बार ऐसा आज़ादी के बाद हुआ है कि राज्यसभा में उन्नीस सांसदों को निलंबित कर दिया, लोकसभा में निलंबित कर दिया। आप रोड के ऊपर अगर कोई बात कहने आते हैं, संसद में आप सुनते नहीं हैं। जब हम रोड पे कोई लोग आके अपनी बात को रखना चाहते हैं, वहाँ आप धारा एक सौ चवालीस लगा देते हो। आखिर आदमी अपनी बात रखेगा कहाँ? तो अपनी बात तो रखनी पड़ेगी ना। हर जगह आप धारा एक सौ चवालीस लगा के लोगों को बांध नहीं सकते हो। तो इस तरह का जो मदमस्त सरकारें हैं, देखिए कोई भी सरकार, इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगाई थी, उसका नतीजा सबको पता है क्या हुआ। तो इस तरह की जब एजेंसियों का इस्तेमाल करके आप लोगों पे अत्याचार करते हो तो इसका आने वाले समय में आपको भुगतना पड़ेगा।
और एक छोटा सा कोई मैसेज देना चाहेंगे आप सर?
मैं यही मैसेज देना चाहता हूँ कि देश में आज जो फिक्का परस्ते ताकत हो गई हैं, ये देश सदियों से हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई के बीच में रहता है। आज हमें इतना व्यवस्था फैला दी है कि भाई वो मुसलमान ने वहाँ ये कर दिया, वो उसने वो कर दिया, इसने ये कर दिया, ये सब चीज़ें ख़त्म होनी चाहिए। देश शांति चाहता है, देश तरक्की चाहता है, बच्चों को शिक्षा चाहिए, लोगों को बढ़िया इलाज चाहिए, आप उस पर ध्यान दीजिए। समान शिक्षा, समान चिकित्सा का जो काम है ना, पूरे देश में लागू होना चाहिए कि एक रईस का बच्चा भी उसी स्कूल में पढ़े, एक गरीब का बच्चा भी वहीं पढ़े, एक रईस भी उसी सरकारी हॉस्पिटल में इलाज कराए, एक गरीब का भी इलाज उसमें हो। इस तरह की जो देश के अंदर पूरे में इस तरह की व्यवस्था होनी चाहिए, तब जाके हमें सही मायनों में आज़ादी इस देश में मिल पाएगी। अभी तक पूर्णतः आज़ादी हमें नहीं मिल पाई है।
ओके सर, धन्यवाद सर। तो यह हमारी सीधी बात Jay Kishan Thakur जी से स्टार सिटी के साथ मैं Jitender Gupta.